नमस्कार, आप देख रहे हैं फॉलो अप। मैं हूं सन्नी सारद और हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी संजय रंजन। इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। आप सब जानते हैं कि झारखंड में राज्यसभा की दो सीट खाली हुई है। समीर उरांव और धीरज साहू का कार्यकाल जो है खत्म हुआ है और उन दो सीटों के लिए कौन-कौन उम्मीदवार होंगे, इसकी चर्चा पिछले कई दिनों से लगातार जारी है। पिछले दिनों ये खबर निकलकर सामने आई कि एक बहुत बड़ा व्यवसायी जो मुंबई बेस्ड हैं, उनका नाम है हरिहर महापात्रा, उन्होंने ये पर्चा जो है खरीदा है राज्यसभा के लिए झारखंड से जाने के लिए। खबर ये भी आई कि हो सकता है कि उन्हें यहाँ से कोई पार्टी जो है सपोर्ट भी कर सकती है, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर निकलकर ये सामने आई है कि भाजपा ने pradeep verma, जो झारखंड भाजपा में अभी प्रदेश महामंत्री के पद पर हैं, उन्हें अपना राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया है। ये बहुत बड़ी खबर तब जब कई नामों पर कयास जो है ये लगातार लगाए जा रहे थे और इस बीच ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई कि pradeep verma को भाजपा ने अपना उम्मीदवार बना लिया है। अब सबकी निगाहें झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस गठबंधन के तरफ है कि आखिर उधर से कौन उम्मीदवार होता है। ये भी लगभग साफ हो गया है। इस वीडियो में इसी पर चर्चा करेंगे और ये भी बताएंगे कि आखिर राज्यसभा के चुनाव में कौन-कौन उम्मीदवार होंगे। ग्यारह मार्च तक नॉमिनेशन करने का जो है वो समय है और इक्कीस मार्च को वोटिंग होना है, तो देखना है कि कितने उम्मीदवार मैदान में आएंगे। लेकिन फिलहाल जिस तरह से pradeep verma को उम्मीदवार बनाया गया है, वैसे में बहुत सी तस्वीरें जो है वो धीरे-धीरे अब साफ होने लगी है। संजय, pradeep verma को जो उम्मीदवार बनाया गया है, इसे कैसे देख रहे हैं?
देखिए, pradeep verma बीजेपी के लिए झारखंड में काफ़ी लंबे समय से संगठन में वो काम कर रहे थे और चर्चा चल रही थी कि उनको इस बार जो है एडजस्ट किया जाएगा। हालांकि पिछले बार जब आदित्य साहू को राज्यसभा के लिए उनका नाम आगे किया गया, उस समय भी pradeep verma रेस में थे। बाद में ये हुआ कि हो सकता है कि संजय सेठ को ड्रॉप करके इनको लोकसभा का टिकट दिया जाए रांची से, और इसकी तैयारी भी लगभग मतलब चल रही थी और वो अपने हिसाब से काम भी कर रहे थे।
रांची से लोकसभा,
लेकिन जब संजय सेठ को टिकट दे दिया गया दोबारा से और समीर उरांव जिनका जो सीट खाली हुआ है, जिनको लोहरदगा से बीजेपी ने उम्मीदवार बनाया है, तो ऐसे में यह चल रहा था कि आखिर बीजेपी जो है किसको उम्मीदवार बनाएगी। जिस आप बिजनेसमैन का जो जिक्र कर रहे हैं, हरिहर महापात्रा का, जे इन, इनके द्वारा जो नामांकन पत्र खरीदने की जो एक खबर आई और उसके बाद चर्चा होने लगी कि क्या ये NDA के तरफ से जा रहे हैं।
हरिहर महापात्रा,
एक नाम और बीच में घूमने लगा कि ऋषि आनंद करके वो प्रयास कर रहे थे कि वो भी राज्यसभा जा सकते हैं, लेकिन प्रयास अपने स्तर से कौन कर रहा था, नहीं कर रहा था, वो अब तक के लिए था। अभी थोड़ी देर पहले जो है बीजेपी ने स्पष्ट कर दिया है, pradeep verma जो झारखंड बीजेपी संगठन के लिए लगातार काम कर रहे थे, काफ़ी लंबे समय से संगठन को जो है अपने तरीके से काफ़ी समय भी दे रहे थे, मेहनत कर रहे थे संगठन में, उनको जो है एक तरीके से इनाम दिया गया है pradeep verma को। और pradeep verma जो है राज्यसभा में NDA के लिए जो है NDA के तरफ से झारखंड में उम्मीदवार होंगे।
तो ये अब सवाल है कि यूपीए या फिर जो इंडिया गठबंधन है अभी, उससे कौन उम्मीदवार होगा? क्या जो ये हरिहर महापात्रा हैं उन्हें अपना अपना सपोर्ट में जो है ये देगी या फिर कोई नया उम्मीदवार सामने आएगा? क्योंकि जैसे ही गांडे सीट से जो sarfarazahmed है उन्होंने इस्तीफा दिया तो उनके नाम को लेकर ये चर्चा होने लगी कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में इन्हें राज्यसभा भेजा जाएगा। तो क्या खबर है?
नहीं, हो नहीं सकता है सन्नी, ये खबर कन्फर्म है और फॉलो अप ये खबर सबसे पहले बता भी रहा है अपने दर्शकों को। बाकायदा हमने हेडिंग में लिखा है कि NDA से pradeep verma और यूपीए से जो इंडिया अलायंस से जो है sarfarazahmed उम्मीदवार होंगे। बीजेपी ने तो स्पष्ट कर दिया है, नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। sarfarazahmed की नाम की आधिकारिक घोषणा अब तक इंडिया अलायंस की तरफ से नहीं किया गया है। हालांकि ये सीट कांग्रेस कोटे की है, धीरज साहू का सीट उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। धीरज साहू वो व्यक्ति हैं जिनके ठिकानों से, उनके संबंधित ठिकानों से काफ़ी पैसे बरामद हुए, साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट किया था। वैसी परिस्थिति में धीरज साहू कंटिन्यू नहीं होंगे झारखंड से। हालांकि कुछ और भी कई सारी वजह हैं। एक वजह तो ये है कि sarfarazahmed ने जिस तरीके से डेडिकेशन दिखाया है सोरेन परिवार के ऊपर और जिस तरीके से एक इशारे पे उन्होंने अपनी विधायकी से इस्तीफा दिया और उनको बाकायदा ये बोला भी गया था कि आपको राज्यसभा भेजा जाएगा।
हम्म। हम्म।
और ये भी खबर हम लोगों ने उसी दिन बताई थी दर्शकों को कि जो sarfarazahmed गांडे से इस्तीफा दे रहे हैं विधानसभा से, उनको आने वाले भविष्य में राज्यसभा भेजा जाएगा। लेकिन इसी दौरान ये जो 21 मार्च को जो वोटिंग होना है राज्यसभा के लिए सनी, इसी का इसी में जो है sarfarazahmed राज्यसभा जा रहे हैं, ये लगभग तय है। और ये जो लगभग भी मैं जो बोल रहा हूँ उसका भी कोई चांस नहीं है, sarfarazahmed ही जाएंगे।
वो लगभग भी नहीं है,
sarfarazahmed के नाम पर क्यों नहीं कांग्रेस विरोध करेगी, उसके पीछे के भी कई सारी वजह हैं। कांग्रेस पार्टी का जब संयुक्त बिहार झारखंड एक था, उस समय कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं। राजीव गांधी के साथ ये लंबे अरसे तक काम किए बतौर पीएस के तौर पे, तो एक कांग्रेस से जो इनका जुड़ाव है वो पहले से ही है।
पहले से ही है।
दूसरा है कि सामने लोकसभा का चुनाव है, अल्पसंख्यक चेहरे को जो पिछले दफ़ा जो पार्टी नहीं भेज पाई, तीसरा उम्मीदवार भले ही रामगढ़ के जो नेता हैं, जो कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं कांग्रेस के, मैं नाम मिस कर रहा हूं उनका, जिनको उम्मीदवार बनाया गया था राज्यसभा चुनाव में, वो हालांकि चूंकि संख्या नहीं थी इंडिया अलायंस के पास तो वो जा नहीं पाए थे। बाद में हुआ कि क्या सिर्फ जो है एक इस्तेमाल के तौर पे अल्पसंख्यकों का कांग्रेस कर रही है, चूँकि लोकसभा चुनाव के दौरान भी पिछले दफ़ा जब 2019 में चुनाव हो रहा था उस दौरान भी एक भी अल्पसंख्यक को टिकट नहीं दिया गया था। राज्यसभा में भेजने की बात कही गई थी, राज्यसभा में अब तक नहीं भेजा गया। तो अभी झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपने अपना जो कैंडिडेट है हैं जो sarfarazahmed, उनके नाम को जो है प्रस्तावित भी कर दिया है और अप्रूवल भी ले लिया है कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से।
पिछले दिनों पिछले दिनों फॉलोअप से बात करते हुए sarfarazahmed ने कहा भी था कि वो नामांकन पत्र खरीद चुके हैं और 11 मार्च को वो नामांकन भी करेंगे। ये वो हालांकि इधर से अभी भले ऐलान नहीं हुआ हो, लेकिन उन्होंने साफ कर दिया कि वो नामांकन पत्र खरीद चुके हैं और वो नॉमिनेशन भी करने जा रहे हैं। अ, मनोज पांडे जब फ़ोन पर उनसे बातचीत की और इस पर बाकायदा हम लोग खबर भी लिखे थे।
नहीं बिल्कुल, और उन वो ऐसा नहीं है कि वो उठे हैं और उनकी इच्छा हुई है नामांकन पत्र खरीदने की, उनको बाकायदा बोला गया है और उन्होंने नामांकन पत्र खरीदा है।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस से भी सहमति जो सहमति बन गई है और sarfarazahmed ही होंगे।
हाँ। हम्म।
सर, sarfarazahmed के नाम पर कोई विवाद नहीं है और sarfarazahmed इस बार राज्यसभा जा रहे हैं, एकदम तय है।
हम्म। हम्म।
pradeep verma का नोटिफिकेशन हो गया है, पार्टी ने घोषणा कर दी है इनके नाम की। sarfarazahmed के नाम की अभी घोषणा नहीं हुई है, लेकिन उनके नाम की घोषणा भी एक दो दिन में या फिर अभी हम जब हम लोग जब बात कर रहे हैं सनी, हो सकता है कि अभी घोषणा हो रही हो या फिर थोड़ी देर बाद हो जाए या फिर एक दो दिनों के अंदर हो जाए, लेकिन sarfarazahmed ही इंडिया अलायंस से उम्मीदवार होंगे।
हम्म। हो जाए।
फॉलोअप के जरिए जो है हम लोग ये दावे के साथ बता रहे हैं।
तो NDA से pradeep verma हो गए और यूपीए और इंडिया गठबंधन से sarfarazahmed उम्मीदवार होंगे।
बिल्कुल।
दो सीट खाली है, दो ये हो गए। लेकिन एक जो, अ, बड़े बिजनेसमैन की एंट्री हुई है, तो क्या माना जाए कि जिस तरह से झारखंड में राज्यसभा चुनाव में हॉर्स ट्रेडिंग का मामला सामने आते रहा है, आपने देखा कि कई बार पैसे भी पकड़े गए, अ, रांची के ही इलाके में और उसके बाद कई तरह की बातें निकलकर सामने आई, तो क्या इनकी एंट्री से इस बार ये संभावना बढ़ेगी?
हरिहर महापात्रा।
क्योंकि कई विधायकों में नाराज़गी है और यही एक मौका रहता है विधायकों के पास अपनी नाराज़गी जाहिर करने का भी, हालांकि पार्टी की तरफ से भले ही व्हिप जारी हो और सब कुछ हो, लेकिन इनकी एंट्री क्या कुछ समीकरण किसी का गड़बड़ा सकती है?
देखिए, इनकी एंट्री तब होगी जब इनके पास दस विधायकों का जो है प्रस्तावक उनको बनने के लिए तैयार होंगे।
हम्म।
अभी हाल में सामने चुनाव है लोकसभा का, विधानसभा का भी चुनाव इसी वर्ष होना है, और जिस तरीके से ईडी एक्टिव है झारखंड में, मुझे नहीं लगता है कि बीते जो इक्कीस बाईस साल का जो इतिहास रहा है झारखंड का राज्यसभा चुनाव को लेकर के जिस ओर आप इशारा कर रहे हैं, वो परिस्थितियां बन, बनेगी। मुझे लगता है कि हो सकता है कि ये नामांकन पत्र खरीदे भी हैं तो हो सकता है ये नामांकन नहीं करें, वापस ले लें। पत्र खरीदना और नामांकन दाखिल करना उसमें बड़ा अंतर है, तो थोड़ा इंतज़ार करना होगा।
हम्म।
वाकई में क्या वो नामांकन दाखिल करते हैं, दाखिल करते हैं तो उनके प्रस्तावक कौन बनता है, क्योंकि प्रस्तावक जो बनेगा वो तो स्पष्ट हो जाएगा कि कौन-कौन सा जो विधायक है उनको साथ दे रहा है। NDA ने अपना तय कर दिया है कि वो pradeep verma को चुनाव लड़ा रहा है राज्यसभा का। तो देखिए, ये जो दो चेहरे हैं, pradeep verma और sarfarazahmed, ये दोनों आसान से जो है वो आसानी से वो जा रहे हैं राज्यसभा।
आसानी से जाएंगे, हाँ।
अगर आप जिन बिजनेसमैन का नाम ले रहे हैं महापात्रा का, अगर वो नामांकन दाखिल करते हैं तो हो सकता है कि उसके बाद परिस्थितियां कुछ बने, बदले, लेकिन मुझे ये नहीं लगता है।
फिलहाल ये नहीं दिख पा रहा है।
हाँ, फिलहाल ये नहीं दिख पा रहा, क्योंकि ईडी का डर सबको है और मुझे नहीं लगता है कि कोई भी विधायक जो है रिस्क लेने के मोड में होंगे।
हम्म। तो बिल्कुल देखिए दो उम्मीदवार का नाम निकलकर, तीन उम्मीदवार का नाम निकलकर सामने आ गया है। दो तो ऑफिशियली ये आ गया, एक बीजेपी से pradeep verma और दूसरा ये हरिहर महापात्रा जो बिजनेसमैन है, उन्होंने भी नामांकन पत्र खरीद लिया है। और तीसरा sarfarazahmed जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के पूर्व विधायक हैं, गांडे से विधायक रहे, अभी ही उन्होंने इस्तीफा दिया है। 31 दिसंबर को उन्होंने इस्तीफा दिया था।
दिसंबर।
और अभी पिछले दिनों जब गिरिडीह में जो सभा हो रही थी, जहां पर पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन की एंट्री हो रही थी पॉलिटिक्स में, उस मंच पर कल्पना सोरेन से पहले जब वो बोलने के लिए गए, तब मंच से बाकायदा उन्होंने कहा कि हमने तो कल्पना सोरेन को गांडे का विधायक 31 दिसंबर को ही घोषित कर दिया था। तो इसका मतलब जो चर्चाएं मीडिया में पिछले कई दिनों से चल रही थी उनके इस्तीफे के बाद से कि कल्पना सोरेन के लिए ही उन्होंने ये सीट खाली की है, उन्होंने खुद से इस बात की पुष्टि मंच से बोलते हुए कर दी। लेकिन उसके बाद ये दावा लगातार बनते रहा और ये बातें भी निकलकर सामने आती रही कि झारखंड मुक्ति मोर्चा sarfarazahmed को राज्यसभा भेजेगा। और संजय जी इस हिसाब से बता रहे हैं कि राजीव गांधी के पीएस रह चुके हैं, कांग्रेस के संगठन में शीर्ष में रहकर जो है काम कर चुके हैं, प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर भी काम करें किए हैं।
प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे काम संयुक्त बिहार में।
तो कहीं ना कहीं जो प्रोफाइल है उस हिसाब से पार्टी और पूरा गठबंधन जो है वो उनके बारे में सोच रहा है। तो अब चूँकि दो तो नाम अगर आएंगे तो वो तो ऐसे ही राज्यसभा चले जाएंगे।
तीस, तीस, तीसरा जो तीसरी जो बड़ी वजह है sarfarazahmed के साथ वो ये है कि वो अल्पसंख्यक हैं, तो कांग्रेस पार्टी भी जो है कोई विरोध नहीं करने जा रही है।
तीसरे नाम की एंट्री के बाद हाँ। अल्पसंख्यक विरोध नहीं करेगी। हम्म।
तो तीसरा नाम भले ही आधिकारिक तौर पे ए, सामने नहीं आया है, लेकिन ये नाम स्पष्ट है और sarfarazahmed ही होंगे इंडिया अलायंस के उम्मीदवार, तो इस पे भी किसी तरीके का कोई डाउट नहीं है।
हम्म। तो बिल्कुल संजय अभी जिनका जिक्र कर रहे थे, जो कार्यकारी अध्यक्ष शहजादा अनवर को जो है उम्मीदवार पार्टी ने बनाया था, पिछली दफ़ा बनाया था, हालांकि वो कोई समीकरण दिख नहीं रहा था, लेकिन एक इरफान अंसारी और फुरकान अंसारी की तरफ से बयान भी आया कि जब लग रहा है कि कोई नहीं जा सकता तो फिर किसी अल्पसंख्यक को उम्मीदवार बना दिया गया।
पिछली दफा।
लेकिन इस बार संभावनाएं बहुत है और इसलिए माना ये जा रहा है कि इंडिया गठबंधन और यूपीए की तरफ से sarfarazahmed उम्मीदवार होंगे। लगभग ये खबर पुष्टि हो गई है, अब ऑफिशियली अनाउंस होना बाकी है। तो आप राज्यसभा चुनाव पर नज़र बनाए रखिए, अब झारखंड में क्या कुछ होता है हम लोग पल पल की जानकारी आपको देते रहेंगे। शुक्रिया।